भारतिय जनता पार्टी की गंदी राजनीती कहां तक गिर सकती हैं उसका प्रमान आज दिल्ली वालों को मिल गया आम आदमी पार्टी के मुखिया दिल्ली के बेटे अर्विंद केजरी वाल जी की विकास पुरी की फद्यात्रा में भारती जनता पार्टी के गुंडों ने अर्विंद केजरिवाल जी पर हमला किया भारती जनता पार्टी पिछले 10-12 सालों से हर बार अर्विंद केजरिवाल को खतम करने के प्रयास में लगी रहती है ED, CBI, Jail सब कुछ किया एक बार फिर आम आदमी पार्टी ने पीजेपी पर साधा निसाना अर्विंद केजरिवाल को हरा नहीं सकती पीजेपी इसलिए उनकी जान लेना चाहती है भारतिय जंता पार्टी को पता है कि वो अर्विंद केजरिवाल जी को आम आदमी पार्टी को चुनाव में हरा नहीं सकती इसलिए वो इस गंदी राजनीती पर उतर कर अर्विंद केजरिवाल जी पर हमला करना चाते हैं उनकी जान लेना चाते हैं विकास पुरी में पद्यात्रा के दौरान अपने गुंडी भेज बीजेपी ने कराया हमला भारतिय जनता पार्टी के गुंडों ने अरविंद केज दिवाल जी पर हमला किया नमस्का दोस्तो दोस्तो दिल्ली के विकास पुरी में पद्यात्रा के दौरान पूर्व सीएम अरविंद केज जी बाल पर हमला हुआ जिसका जम्मिदार आमादमी पार्टी ने बीजेपी को ठहराया है अविंद्र केजी बाल पर हुए हमले के बाद से राजनीती में हलचल मच गई है एक से एक बढ़कर आप नेताओं के बयान सामने आ रहे हैं और सभी बयान बीजेपी पर हमलावार है एक बार फिर दिल्ली की सेम आतिशी ने बीजेपी पर निसाना सादा और आरोप लगाया है कि ये हमला बीजेपी के गुंडों ने किया है आईए देखे पिछले दो साल से भारतिय जंतापाटी ने अर्विंद केजरीवाल जी को परिशान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी अब भारतिय जंतापाटी को साफ साफ दिख रहा है क्योंकि अर्विंद केजरीवाल को परिशान करने की साजश अर्विन केजरिवाल के काम रोकने की साजश जब हर तरफ से नाकाम हो गई है तो अब वो अर्विन केजरिवाल जी की जान लेना चाहते है अर्विन केजरिवाल जी को कुछ भी हुआ तो दिल्ली के लोग उने कभी मात नहीं करें अगर अर्विन केजरिवाल जी का बाल भी बाका हुआ तो दिल्ली के लोग भाजपा बालों से बदला लेके रहेंगे दिल्ली वालों को पता है कि हर बार जब अर्विन केजरिवाल जी पर हमला हुआ है चाहे वो दिल्ली सचेवाले में हो चाहे वो मोतीनगर में हो हर बार हमला करने वाला भार्तिय जन्ता पार्टी का हिकला है मैं चैलेंज करती हूँ भार्तिय जन्ता पार्टी को कि अगर हिम्मत है तो जांच करवा कि दिखू अगर हिम्मत है तो इस हमला वर पे सक्षे सक्ष सजा करवा लेकर यह हिम्मत भार्टी एजल का पार्टी नहीं है क्योंकि यह हमला उन्हीं ने करवाया है जिसके साथ ही आतिशी ने हमला करने वाले सक्स की तस्वीर शेयर करते हुए लिखा जिस आदमी ने आज अर्विंद्र के जी बाल पर हमला किया वे बीजेपी का गुंडा है जिसके साथ ही आमादमी पार्टी के दुर्गेश यादम ने कहा कि बीजेपी इतनी घटिया और गिरी हुई हरकत कर सकती है यह सोचा नहीं था आएए देखिए निंदिनी और कायरतापूर हमला है हरकत है मैं कहुँगा भारती जनता पार्टी की तरफ से भारती जनता पार्टी पिछले 10-12 सालों से हर बार अर्विंद्र केजरिवाल को खतम करनी के प्रयास में लगी रहती है ED, CBI, Jail सब कुछ किया लेकिन दिली की जनता के दिलों से नहीं बाहर निकाल पार है और यही कारण है कि एक तरीके से आज उनके उपर पद्यात्राओं के अंदर हमला किया जा रहा है इससे जादा घटिया और इससे जादा गिरी हुए हरकत भारती जनता पार्टी से कभी सोचा भी नहीं जा सकता था इतनी जादा गिरी और घटिया हरकत करने की तो दोस्तों इस घटना के बाद से आतिशी ने दिली पुलिस पर भी सवाल खड़ा कर दिया है उन्होंने कहा कि एक बार भी अद्विंद्गेजी बाल पर हमला करने बालों पर पुलिस द्वारा कोई भी एक्शन नहीं लिया गया है तो दोस्तों आपकी इस ख़बर पर क्या राय है क्या सच में यह हमला भारती जनता पार्टी के द्वारा कराया गया है यह सिर्फ एक साजिश है हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें वेल आइकन दबा कर लेटिस्ट नोटिफिकेशन पाएं